चुनावी साल में सवर्णों को आरक्षण देने का ऐलान करने और बिल पास करने के बाद मोदी सरकार ने एक और चुनावी कार्ड चला है और छोटे व्यापारियों को जीएसटी में राहत दी है। यानी कि जिन व्यापारियों का अभी तक टर्नओवर 20 लाख था उसे बढ़ाकर 40 लाख कर दिया है और 40 लाख तक के टर्नओवर वाले व्यापारी जीएसटी के दायरे से बाहर हो जाएंगे। तो और क्या ये पूरी स्कीम है मैं आपको बताऊंगा। मैं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। दरअसल और 3 महीने रह गए हैं लोकसभा चुनाव के लिए और एक के बाद एक सरकार ऐलान कर रही है अपने मतदाताओं को खुश करने के लिए। पहले उसने गरीब सवर्णों को 10% आरक्षण का ऐलान किया, फिर आनन फानन में उसे लोकसभा और राज्यसभा से पारित कराया। इसी दौरान जो है बहस के दौरान केंद्रीय कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने जब विपक्ष वार कर रहा था तब साफ साफ बताया कि अभी सरकार के तकस में ढेर सारे सारे बाण हैं और वो इस चुनावी साल में चलाएगी, आप उसे देखते रहिए। तो उस ऐलान के तुरंत बाद अब जीएसटी काउंसिल की जो 32वीं बैठक हुई है उस बैठक में ये तय किया गया है कि अब जिन छोटे व्यापारियों का टर्नओवर 40 लाख तक होगा वो जीएसटी के दायरे से बाहर रहेंगे। अभी तक सिर्फ 20 लाख तक के टर्नओवर वाले व्यापारी इससे बाहर थे, यानी कि उनके लिए रजिस्ट्रेशन कराना ज़रूरी नहीं था। और ठीक इसी तरह से पहाड़ी राज्यों में ये सीमा 10 लाख थी, उसे बढ़ा करके 20 लाख कर दिया गया है। तो ये छोटे व्यापारियों को खुश करने का एक आप कार्ड कह सकते हैं, चुनावी कार्ड कह सकते हैं। इसके अलावा जो कंपोजिट स्कीम किया जो दायरा था, जो सीमा थी वो 1 करोड़ था, उसको बढ़ा करके 1.5 करोड़ कर दिया गया है। कंपोजिट स्कीम में होता क्या है कि वैल्यू एडिशन की बजाय टर्नओवर के आधार पे आप जो है उसके दायरे में आते थे, वो 1 करोड़ से अब 1.5 करोड़ कर दिया गया और ये 1 अप्रैल 2019 से कंपोजिट स्कीम लागू हो जाएगी। तो एक के बाद एक सरकार अपने मतदाताओं को लुभाने के लिए कदम उठा रही है। जैसा कि सबको पता है कि बीजेपी का जो कोर वोटर है वो सवर्ण माना जाता है, ब्राह्मण और वैश्य माने जाते हैं। वैश्य तो उनका बहुत पहले से शुरुआत थी, जिस पार्टी की नींव एक तरह से वैश्य माने जाते हैं। और जीएसटी लागू होने के बाद छोटे व्यापारी काफ़ी नाराज़ हो गए थे क्योंकि उनकी दुकानदारी और व्यापार काफ़ी डाउन हो गया था। तो ये माना जा रहा है कि वो अपना जो बीजेपी का कोर वोटर है उसको अब फिर से जो है एक तरह से उसकी मिजाज पुरसी की जा रही है और उसको खुश करने की कोशिश की जा रही है। ऐसे ही 3 राज्यों से रिपोर्ट आई थी कि सवर्णों ने वहाँ पे साथ नहीं दिया है तो सवर्णों के आरक्षण का ऐलान किया गया। अब ठीक इसी तरह से किसानों को लेकर के, किसानों को स्कीम देने को लेकर के कि किसानों को कैसी राहत दी जाए उस पर भी काम हो रहा है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर और उसे सब्सक्राइब कीजिए।